जय हिंद, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत बढ़िया चल रही होगी। आज ये 20 क्वेश्चन है, आपको उत्तर ही बताने हैं और जहाँ मुझे लगेगा आपको उत्तर बताने की ज़रूरत है मैं वहाँ बताऊँगा भी। और मेरा एक साफ कहना है कि कॉन्सेप्ट के पकड़ बनाए रखिए, और कॉन्सेप्ट पे पकड़ है तो वन लाइनर आप या एमसीक्यू टाइप जो क्वेश्चन है वो आप आराम से कर लेंगे। तो ये 20 क्वेश्चन है, यूनिक क्वेश्चन है और थोड़ा आपको नॉलेज गेन करेंगे, ठीक है। तो आज का वीडियो इसी पे है, चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका, खेलकूद की योजना का सबसे पहले उपयोग किस देश ने किया था? खेलकूद योजना का सबसे पहला पहले उपयोग किस देश ने किया था? Option A Germany, B Greece, C Bharat और डी चीन। इसका सही उत्तर बताना है आपको और सही उत्तर होगा आपका ग्रीस। एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा कि अधिकांशतः जो अगर भूतकाल की चीज़ें पूछेगा तो अधिकांशतः स्टार्टिंग ग्रीस से ही हुई है, ठीक है। ग्रीस को यूनान भी बोलते हैं, ठीक। तो ये स्टार्टिंग यहाँ से भी। नेक्स्ट चलते हैं बी, ये भी अच्छा क्वेश्चन है और इमेज में आप ये देख सकते हैं, ठीक। इसी से रिलेटेड क्वेश्चन है ये। निम्नलिखित में से कौन सी मांसपेशी मुख्य रूप से डेडलिफ्ट डेडलिफ्ट व्यायाम में कार्य करती है? ये इमेज है और इसको देखेंगे, ये वेट प्लेट्स है, ये रॉड है, ओलंपिक रॉड्स बोलते हैं इसको, ठीक। और ये आपकी प्लेट्स है। पोजीशन आप देख लीजिए, ठीक। कमर, यहाँ एक बेल्ट बनती रहती है, अगर ज़्यादा हैवी वेट है तो बेल्ट बांधते हैं। चलिए, ऑप्शन ए है biceps, B quadriceps, C triceps और हैमस्ट्रिंग। पहली बात तो देखिए, बाइसेप्स का इससे कोई मतलब नहीं है, बाइसेप्स की अलग मसल्स है, ठीक है। ट्राइसेप्स बाइसेप्स जस्ट पीछे है और हैमस्ट्रिंग और क्वाड्रिसेप्स ये दो बच रहे हैं। अब इसमें से आपको उत्तर बताना है, तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका हैमस्ट्रिंग। हैमस्ट्रिंग कहाँ पे है? हैमस्ट्रिंग और ग्लूट्स दोनों पे इसका असर पड़ता है। ग्लूट्स सबसे बड़ी मसल्स है और हैमस्ट्रिंग और ग्लूट्स इस पे दोनों असर पड़ता है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो इसका जो उत्तर होगा ये होगा आपका हैमस्ट्रिंग, ठीक है। इसका जो उत्तर होगा आपका हैमस्ट्रिंग होगा। डेडलिफ्ट एक बार एक भार प्रशिक्षण है, वेट ट्रेनिंग है, शक्ति प्रशिक्षण व्यायाम जिसमें एक लोडेड बारबेल या बार को ज़मीन से कूल्हों के स्तर तक उठाया जाता है, यहाँ तक लिफ्ट किया जाएगा, ठीक है। धड़ को फर्श से लंबवत रखा जाता है, फिर वापस ज़मीन पर रख दिया जाता है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने वर्षों के अंतराल पर होता है? ये नॉर्मल क्वेश्चन है और ये सभी लोग बता देंगे, चार वर्ष बाद होता है, ठीक। किस वर्ष भारतीय खेल SAI sports authority of India, SAI का मतलब है स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया की स्थापना की गई थी? बयासी, चौरासी, छियासी या एटी नाइन, ठीक है। इसका सही उत्तर देना है आपको, और सही उत्तर क्या होगा ये बताइए मेरे को आपको। सही उत्तर होगा इसका चौरासी। इसको याद कैसे करेंगे? एटी फोर, ठीक है, एटी फोर, केवल आप उन्नीस छोड़ दीजिए, एटी फोर पकड़िए, ठीक, उसको पे काम कीजिए, ठीक है। और आठ और चार को जोड़ेंगे तो बारह हो जाएगा, एक और दो, ठीक, एक और दो, इससे आप रिलेट कर सकते हैं। कोई भी आप आ, अपने लाइफ से संबंधित कोई इवेंट जोड़ सकते हैं इसको। आ, ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है। स्पेसिफाइड प्रिंसिपल किस संदर्भ में लागू होता है, ये क्वेश्चन थोड़ा सा मैं दिखा देता हूँ आपको। ये क्वेश्चन है और ये पूछ रहे हैं इस पर, ठीक है। चलिए हम थोड़ा सा नीचे करते हैं इसको। A condition, B recovery, C प्रशिक्षण और डी मनोबल। सही उत्तर बताना है आपको, इसमें से चारों में से कौन सा ऑप्शन होगा, और चारों में से जो ऑप्शन होगा बिल्कुल क्लियर है। ये ट्रेनिंग संबंधी चीज़ें पूछ रहा है ये, और इसमें देखेंगे आप तो अनिवार्य रूप से विशिष्ट प्रशिक्षण का मतलब है कि आपको उस कौशल को बेहतर बनाने के लिए उसका प्रदर्शन करना चाहिए। उस समय पुरानी कहावत के पीछे सिद्धांत है, अभ्यास से सिद्धि मिलती है। मैं जिसमें आप स्पेशलाइज करना चाहते हो उस पर ज़्यादा मेहनत कीजिए, लेकिन ये ट्रेनिंग से संबंधित है तो इसका जो सही उत्तर होगा वो क्लियर है बिल्कुल कि आपका प्रशिक्षण से है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट चलते हैं। आइसोटोनिक एक्सरसाइज में कौन सी मांसपेशी क्रिया शामिल होती है? पहली बात तो आपको आइसोटोनिक एक्सरसाइज के बारे में जानकारी रखनी पड़ेगी कि ये एक्सरसाइज क्या होती है, कैसे होती है, किन किन मसल्स पे काम करती है। ऑप्शन में है मांसपेशियों की लंबाई में कोई परिवर्तन नहीं होता, ये मांसपेशियों की लंबाई कम हो जाती है, ये मांसपेशियों की लंबाई बढ़ती है, मांसपेशियों में कोई तनाव नहीं रहता है। तो इसका जो सही उत्तर होगा, पहले बात ये फिगर देख लीजिए, ये ये वाला फिगर, ठीक। उसके बाद ये प्लैंक्स है, और इसको जो बोलते हैं, इसको योग में जो बोलेंगे हम लोग नौका आसन, बोट पोज, ठीक है, नौका आसन इसको बोलते हैं, ठीक है। तो इन दोनों में जो आ, प्रेशर पड़ेगा, जो लोड पड़ेगा उसका, ठीक है, वो पूछ रहे हैं और उससे रिलेटेड क्वेश्चन है। तो इसमें क्या ऑप्शन देना, ऑप्शन में क्या उत्तर होगा ये बताइए मैंने को। ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका मांसपेशियों की लंबाई कम होती है, मांसपेशियों की लंबाई कम होती है, ठीक है। तो सही उत्तर होगा इसका आपका बी, ठीक। नेक्स्ट चलते हैं। किस सिद्धांत के तहत कहा जाता है कि संपूर्ण मानव शरीर एक साथ कार्य करता है? ये समन्वय क्वेश्चन है, ठीक है, ये समन्वय का क्वेश्चन है। ओवरलोड सिद्धांत, विशिष्टता का सिद्धांत, जैविक सिद्धांत या समन्वय का सिद्धांत, मैं पहले बताया था। तो इसका जो सही उत्तर होगा ये समन्वय का सिद्धांत है, ठीक है। आगे चलते हैं। कार्डियक आउटपुट पूछ रहा क्या है। कार्डियक, एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, जहाँ किसी, जैसे मैंने सरफेस परफेस पढ़ाया था, पढ़ाया नहीं समझाया था आपको, पढ़ाने का काम नहीं, लेकिन कार्डियक आउटपुट उसमें जो कार्ड शब्द जहाँ लग जाएगा, ठीक है, जहाँ भी लग जाएगा, ये परफिक्स है, ठीक है, पहले जो शब्द आ रहा है, तो कार्डियक जहाँ भी लग जाएगा वहाँ उसका मतलब कोई ना कोई उसका मतलब हार्ट से होगा, हृदय से मतलब होगा। तो ये पूछ रहा है कि हृदय का आउटपुट का अर्थ क्या है। एक मिनट में फेफड़ों द्वारा ली गई ऑक्सीजन की मात्रा, एक मिनट में दिल द्वारा पंप की गई रक्त की मात्रा, और सी है हृदय की धड़कन, और डी है मांसपेशियों में खून की मात्रा। तो पहले तो हम कार्डियक आउटपुट देखें क्या है। ये है हार्ट, ठीक, ये पूरा हार्ट है, ये देखिए, और इसको मैं ये इसको अगर बड़ा करना चाहें तो इसको यहाँ लेते हैं और ये आपको बड़ा करते हैं, ठीक है। आउटपुट है, हार्ट रेट है, ठीक है, और प्रीलोड, स्ट्रोक वॉल्यूम और अल्टर लोड, ठीक है, ये चीज़ मिला के बन रहा है। लेकिन अभी जो हम लोग समझने की कोशिश करते हैं वो है कार्डियक आउटपुट या रक्त प्रवाह दर, समय की एक इकाई में हृदय द्वारा पंप किए गए रक्त की मात्रा आमतौर पर मिनटों में, यानी एक मिनट में हृदय द्वारा धमनियों में पंप किए गए रक्त की मात्रा, ठीक है। तो ऑडियो आउटपुट यही हो गया। तो इसका जो सही उत्तर होगा, आप आपको बताना कि सही उत्तर इसका क्या होगा, और सही उत्तर होगा इसका बिल्कुल क्लियर है, एक मिनट में, ठीक है, बी।
भारतीय खेलों में किस खेल को राष्ट्रीय खेल कहा जाता है? क्रिकेट, कबड्डी, हॉकी या फुटबॉल। और सभी लोगों को पता होगा, इसको आप लोग हॉकी लगाएंगे, लेकिन अगर पेपर में आएगा तो लिख दीजिएगा, लेकिन ऑफिशियल नहीं है। पेपर में आए तो लिख दीजिएगा, लेकिन ऑफिशियल नहीं है। ठीक है, UP TGT को देखते हुए आप इस पर हॉकी लगा सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। बर्नआउट शब्द का उपयोग किस खेल, बर्नआउट शब्द का उपयोग खेल मनोविज्ञान में किसके लिए किया जाता है? अच्छा क्वेश्चन है। और बर्नआउट का मतलब क्या होता है? बर्नआउट का मतलब होता है एनर्जी लॉस करना, आप बिल्कुल थके महसूस होना, जैसे आपकी पूरी एनर्जी बर्न हो गई हो, इस टाइप का है। ठीक है, तो चलिए आज देखते हैं क्या है। शारीरिक तनाव के लिए, शारीरिक थकावट के लिए, उच्च प्रदर्शन के लिए, अत्यधिक प्रशिक्षण होने वाली थकान के लिए। ठीक है, तो बर्नआउट को हम लोग देखते हैं सीधा सीधा। तो क्या है बर्नआउट? बर्नआउट कार्यस्थल में थकावट, निराशावाद और अक्षमता का एक वैज्ञानिक सिंड्रोम है। इसे हम जटिल सामाजिक संबंधों के संदर्भ में अनियत एक व्यक्ति तनाव अनुभव माना जाता है और उस व्यक्ति की स्वयं और नौकरी पर दूसरों की अवधारणा पर शामिल है। ठीक है, इसका मतलब हम लोग स्पोर्ट्स लाइन में अगर इसको देखेंगे तो हम पाएंगे कि ये बर्नआउट का मतलब होता है बिल्कुल एग्जॉस्ट हो जाना, उसकी एनर्जी बिल्कुल ख़त्म हो जाना, उसने पूरी अपनी एनर्जी वर्कआउट में लोड प्रैक्टिस करते समय ख़त्म कर दी। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर होगा ये उत्तर होगा आपका अत्यधिक प्रशिक्षण में होने वाली थकान को। ठीक है, ये डी ऑप्शन है। चलिए हम नेक्स्ट चलते हैं। मांसपेशियों की शक्ति बढ़ाने के लिए कौन सी विधि सबसे उपयुक्त है? पावर जनरेट करना है यहाँ पे, तो वो देखिए क्या है, आइसोमेट्रिक, आइसोकाइनेटिक, एरोबिक, एनारोबिक। मैं पहले बताया था कि इन दोनों एक्सरसाइज का आपको मीनिंग समझना पड़ेगा। इन चारों एक्सरसाइज का आपको मीनिंग अगर समझ में आ रहा है तो आप समझ लेंगे कि किस में आपको ताकत जनरेट हो रही है। ठीक है, चलिए इसका सही उत्तर होगा वो आपका, पहली बात तो आइसोमेट्रिक क्या है, आइसोटोनिक क्या है, एरोबिक क्या है, एनारोबिक क्या है। ठीक है, इसको क्लियर कीजिएगा और इसका जो सही उत्तर होगा आपका आइसोमेट्रिक। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। परियोजना टॉप्स, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको यहाँ से कट कीजिए। और टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम का उद्देश्य क्या है? ये खेल में प्रतिशाली प्रतिभाशाली बच्चों को सहायता देना, ओलंपिक पदक जीतने के लिए भारतीय खिलाड़ियों को तैयार करना, भारतीय खेल संघों का पुनर्गठन, खेल में महिलाओं की भागीदारी बढ़ाना। जैसे कि आप पूछ देख रहे हैं टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम क्या है, इसके क्वेश्चन में ही उत्तर छुपा हुआ है। तो इसका जो उत्तर होगा वो होगा आपका ओलंपिक में पदक जीतने के लिए भारतीय खिलाड़ियों को तैयार करना। ठीक है, तो इसका जो उत्तर है आपका बी। ठीक है, ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग होगा आपका। एक्सरसाइज के दौरान शरीर में अधिकतम ऑक्सीजन ग्रहण करने की क्षमता को क्या कह, आ, कहा जाता है? B O two max, A T P, anaerobic threshold और एरोबिक पावर। ठीक है, आप देखते हैं बी ओ टू मैक्स क्या है। The maximum oxygen uptake capacity of the body during the exercise in the called V O two max, pronounce V O two max, which stand up maximum oxygen consumption. ठीक है, ये इसकी इमेज है। ड्यूरिंग द वर्कआउट इनका वी ओ टू मैक्स लिया जा रहा है, ये देखिए। ठीक, तो अब समझ में आ गया क्या उत्तर इसमें क्या होगा आप लोगों का, और इसका जो सही उत्तर होगा वो वी ओ टू मैक्स होगा। और ये देखिए वी ओ टू मैक्स। ठीक है, अब नेक्स्ट चलते हैं चौदहवां क्वेश्चन। निम्नलिखित में कौन सा खेल राइफल शूटिंग का हिस्सा है? क्वेश्चन कभी भी अगर अटेम्प्ट करिएगा तो आप धीरे धीरे ऐसे ले जाइएगा, यहाँ से पढ़ते हुए। निम्नलिखित में कौन सा खेल राष्ट्रीय राइफल शूटिंग का हिस्सा है है या कभी कोई पूछ देता नहीं है तो उस पर आप राउंड करते जाएंगे तो समझ में आ जाएगा क्या पूछ रहा है। ठीक है, किस पे आपको फोकस करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। ऑप्शन ए है ट्रैप शूटिंग, फिर स्कीट शूटिंग, फिर स्नाइपिंग और एयर पिस्टल। पूछ रहा शूटिंग का हिस्सा है। ठीक है, तो निम्नलिखित में से कौन सा खेल राइफल शूटिंग का हिस्सा है? ट्रैप शूटिंग, स्कीट शूटिंग और स्नाइपिंग और एयर पिस्टल। ट्रैप शूटिंग क्या होता है पहले देख लीजिए। ट्रैप एक शूटिंग स्थिति के साथ शूटर दूर से उड़ते हुए लक्ष्यों पर शूटिंग करने पर ध्यान केंद्रित करता है। वहीं स्कीट क्या है? इसे निशानेबाज के सामने दो अलग अलग कोणों से कई शूटिंग परिस्थितियों के साथ लक्ष्य पार किया जाता है। और स्नाइपिंग क्या है? जो स्पाइनर सॉरी जो छुप के आपको स्पाइनर होते हैं, इस जो छुप के वार करते हैं, इस टाइप का ये है। और एयर पिस्टल आप लोग समझ ही रहे हैं। तो इसमें जो उत्तर होगा आपका, ये उत्तर होगा क्लियर है कि आपका एयर पिस्टल। एयर पिस्टल एक जैसे बच्चे खेलते हैं उस टाइप का है। ठीक है, वो शूटिंग शूटिंग प्रतियोगिता में यूज़ नहीं होती। ओलंपिक खेलों में सबसे पहले महिला हॉकी सॉरी ओलंपिक खेलों में सबसे पहले महिला खिलाड़ियों की भागीदारी कब हुई थी? अच्छा क्वेश्चन है। ओलंपिक खेलों में सबसे पहले महिला खिलाड़ियों की भागीदारी कब हुई थी और किसने की थी, ये बताना आपको। ऑप्शन ए है उन्नीस सौ, उन्नीस सौ बीस, उन्नीस सौ छत्तीस, उन्नीस सौ अड़तालीस। सही उत्तर बताइए इन चारों में से क्या होगा? सही उत्तर होगा इन चारों में से आपका उन्नीस सौ में पहले में हुआ था जब, ठीक है, ये सेकंड ओलंपिक है।
और 1900 महिला एथलीट को शामिल करने वाला पहला आधुनिक खेल पेरिस खेल था। स्विट्जरलैंड के हेलेन डे पोर्टोलेस, स्विट्जरलैंड देश था, इनकी महिला थी हेलेन डे पोर्टोलेस, ओलंपिक खेलों में प्रतिस्पर्धा करने वाली पहला, पहली महिला बनी। 22 मई 1900 को पहली 1 से 2 टन की नौका यान प्रतियोगिता में विजेता टीम की सदस्य के रूप में पहली महिला ओलंपिक चैंपियन बनी। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो इसका जो उत्तर होगा आपका, ये उत्तर होगा 1900 में। ठीक है, प्लायोमेट्रिक ट्रेनिंग किसके लिए उपयोगी है? और शक्ति, गति, लचीलापन, साहसिकता। तो ये देखिए जो जंपिंग हो, ये जंपिंग इवेंट हो रहा, इवेंट नहीं है, एक्सरसाइज है। ये इनके आपके बॉक्सेस हैं, ठीक है, इस पे जंप करके चढ़ना है फिर उतरना है, तो किसके पे लोड पड़ेगा आप ध्यान रखिएगा। ठीक है, प्लायोमेट्रिक ट्रेनिंग किसके लिए उपयोगी? शक्ति, गति, लचीलापन, साहसिकता। तो अब इसमें सही उत्तर क्या होगा? प्लायोमेट्रिक प्रशिक्षण का उपयोग मुख्य रूप से शक्ति और कंडीशनिंग प्रशिक्षण द्वारा मानव न्यूरोमस्कुलर फंक्शन को बढ़ाने और विस्फोटक और धीरे शक्ति एथलीट दोनों के प्रदर्शन को बेहतर बनाने में किया जाता है। तो इनमें जो उत्तर होगा वो होगा आपका शक्ति। ठीक है, किस खेल में बैक हैंड और फोर हैंड तकनीक का उपयोग किया जाता है? टेनिस, फुटबॉल। फुटबॉल में हैंड को कोई मतलब ही नहीं है, वॉलीबॉल, क्रिकेट, ठीक है, और टेनिस। ठीक है, तो सही उत्तर होगा, अब इनमें से एलिमिनेट कीजिए क्या हो सकता है। ठीक है, तो जो सही उत्तर होगा क्लियर है बिल्कुल, टेनिस। बैक हैंड और फोर हैंड दोनों यूज होता है। ठीक है, आइसोमेट्रिक साइज में मांसपेशियों की कौन सी अवस्था होती है? संकुचन बिना लंबाई के परिवर्तन के, लंबाई में कमी, लंबाई में वृद्धि और स्थिरता। क्वेश्चन नंबर 18, और इसका जो सही ऑप्शन होगा आपका होगा संकुचन बिना लंबाई के परिवर्तन। स्पोर्ट्स साइकोलॉजी में फ्लो स्टेट का क्या अर्थ है? मानसिक तनाव की स्थिति, अत्यधिक ध्यान और प्रेरणा की स्थिति, प्रतिस्पर्धा से पहले की चिंता और खेल के प्रति भय। अच्छा क्वेश्चन है और इसका जो सही उत्तर होगा आपका होगा अत्यधिक ध्यान और प्रेरणा की स्थिति। आगे देखते हैं, प्रवाह मन की एक ऐसी स्थिति है जिसमें किसी व्यक्ति, जिसमें व्यक्ति किसी गतिविधि में पूरी तरह से डूब जाता है। सकारात्मक मनोवैज्ञानिक सिक्स, सिक्सजेंट मिहाली प्रभाव को किसी गतिविधि में पूर्ण रूप से डूब जाने की स्थिति के रूप में वर्णित किया गया है। या प-, पल एक के लिए कल्पना है। ठीक है, अब इसके फायदे देख लीजिए, ये पेपर से मैंने लिया है।
Flow state of the mind के फ़ायदे, इमोशनल रेगुलेशन, अपनी भावनाओं पर काबू रखना सीख पाते हैं, सही पसंद नापसंद सही जानकारी होती है और सही फैसले ले पाते हैं, काम बोझ नहीं लगता, आनंद के साथ सपने की ओर कदम बढ़ाते हैं, कम मेहनत से बेहतर रिजल्ट दे पाते हैं और समय ज़ाया नहीं होता, क्रिएटिव और प्रोडक्टिव बेहतर होती है जो इस स्थिति में फ्लो स्टेट होता है। ठीक है, तो ये आपके लिए बेनिफिशरी है। और खेल में हम लोग इसका यूज़ करते हैं, बिफोर the match आपको विजुलाइजेशन कराते हैं कि जैसे आप गोल मार रहे हैं, अच्छा खेल रहे हैं, इस टाइप का। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। बीसवां क्वेश्चन आज का लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद रखेंगे। पीटी उषा ने किस खेल में भारत का प्रतिनिधित्व किया? Long jump, boxing, badminton, athletics. PT Usha ने किस खेल में भारत का प्रतिनिधित्व किया था? ठीक है, तो यहाँ जो सही उत्तर होगा आपका एथलेटिक्स। ठीक है, यहाँ पे लॉन्ग जंप क्यों नहीं होगा ये बताइए मेरे को, इसका कमेंट्स में उत्तर दीजिएगा। इसके साथ ही जय हिंद, जय भारत, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और तैयारी।